शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें पार की है कल दूसरी और करेगी तब या तो श्रमी भीटिया अपनी सच्चाई सावित करेगी नहीं तो सजा की तौर पे अपनी पढाई छोड़ देगी कि देखेना कितनी छोट लग गई है लेकिन हुआ क्या है कई से मार पिटाई कर क्या है क्या पता नहीं किसी लड़की काड़ुपट्ट्टा है लगए? किस काड़ुपट्ट्टा है, ये? मूमे दैजमालीया, एक्या? पताता, क्यों नहीं? लड़की के चक्कर में मार पिटाई की, एक्या? कौंथी, वो, बता! पता, वो, वो, बता, वो बया दिवरके लड़के पसमता है यूथ्या. उस्वेगा? अम्मा जी, अम्मा जी, भोष्याग्या. मेरे बच्च.. शिबू, बाबु तू ठीक तो है ना? बहिया, अरे, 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 अराम से, अराम से, बिटा, टाइम क्या हुआ है? दोस बज गई बहिया जी? अरोसा करो हम पर, हमने नहीं क्या जैसे, लेकिन जिसने भी किया ना, कल सुबा होने से पहले, पुरसर तुमारे कदमों में लाके पठक देंगे, हम अरे, अरे, बिटा, क्या हुआ? कहा जा रही हूँ? चुबू, बिटा, कहा जा रही हूं तू? दादी, हम किसी को जुबान दिये, हमें जाना पड़े हूँ. उसी के? जिसके चक्कर में पीट के आया हूँ? कान खुल कर सुन लो, तुम कहीं नहीं जाओगी. तुमारे एक ही मकसद है, उस मकसद के बीच में लेड़के कभी नहीं आनी चाहिए शिवो. क्यों? नहीं, अम्मा. उम्मारे मकसद के बीच में कोई लड़के यहां सकती. लेकिन आज, आज हमको उम्माफ करदीजी. आज हम आपकी बात नहीं मान पाएंगे. अम्मारा जाना बहुत जवरी, अम्मा. परना बहुत तेर हो जाएगे. अम्मा. अम्मा. आखिर कौन है यह लड़की, जिसके बचाए से आज, भाई ने पहली बार अम्मा की बात अनसुनी कर दी. मानिये या ना मानिये, इसके सर पे लगा हुआ कलंक अभी मीटा नहीं. नाख पंचमी की पूजा से पहले पहले, स्रवनी बिटिया अपनी सच्चाई सावित करेगी, नहीं तो अपनी पढ़ाई छोड़ेगी. आप अए पिटिया तूथ थोड़ा बड़ा बरतन लेका ना आज नाख पंचमी है ना बाभी ने बोला जाज़ा दूदेने के लिए ताई जी ताई जी वो जड़ा दूर ले लीजे ना हमारे हाथ गंदे है हाई यह देखिए ताई जी ने, हमने नाख देवता बना के सिंदूर से टेख दिया है बस कच्छी दूद में धान की लाई मिलानी हम मां के रहे थे किसे पूरे घर में भी छिड़कना होता है परना असली के सापा जाते है अरे हाँ अच गुडिया पीटने भी तो जाना है हम अ यहां नाख हुंतनी की पूजा के लिए लगी हुई हो सारी औरते पंचहत के लिए आती होंगी तुम अपना साथ साबित कर पाऊगी न अगर नहीं कर पाए तो लोग हमें ही गुडिया समझ कर पीट के अपनी पंचमी मना लेंगे त्योहार है आजदाई जी हम भी देखते भगवान हमारे साथ मियाए करता है की नहीं थाकुर साहब शीप नमस्ते आईये आईये नाख पंचमे की बहुत-बहुत सुपकामना है आपको माफ कीजे भाई साथ हम यहां कोई नाख पंचमी की पुजा में शामिल होने नहीं आए हम तो यहां सिर्फ स्रवनी का सच जानने आए है यह सब क्या हो रहा है थाकुर सब बहुत गलत बात है आपके गराने की लड़की से उम्मीद नहीं थी हम देखो बेना यहां तो सच साबित कर दो नहीं तो जो पहले से तै हुआ है वही होगा भगवान क्या सच में अपने सपने के इतने करीब पहुचकर आम उसको खो देंगे इतना बड़ा किदम मत उठाइए हम बंती करते हैं आप लोगों को जरूर कुछ गलत फैमी हुए है माँ अपली साथ मैं जोडिये ताहो जी आप भी बंती मत कीजिए अगर इन लोगों को यही सही लगता है तो ठीक है अगर आप लोग यही जाते हैं कि हम अपनी पढ़ाई छोड़ दे तो छोड़ देंगे लेकिन अपने परिवार पर अब और कलंक लगने नहीं देंगे लड़की बेक असूर है असली गुनेगार को यहार कर देखा उन्सेश यहीं लड़कीं को बतनाम करने कोशिश कर आता है शुबंब तूम अब जानती है से फ्री इंस्पेक्टर ये ये अमारे साथ स्कूल में था पक्षाई राम कहानी जी वह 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 स्कूल के टाइम से हम स्टावनी को बहुत पसंद करते थे लेकिन ये अपने आपको पतानी क्या समस्कती थी अरे इसने कभी आग उठाकर तक नहीं देखा हमारी तरफ बहुत कोशिस किये हम लेकिन इसने कभी ध्यान नी दिया बस इसलिए हमें गुछ्सा आगे तु महम से ऐसे बदला ले दे थे हमारी हमारी बेज़ती करा है तो नी आमने जोवी क्या गुस्से में हमसे कलती हुई हमाफ करो ने देखा वो लड़का श्रवनी के कुछ जादा ही आसपास मंडरा रहा था लिकन इसने बार बार उसे टक दिया बस मौकाद देखकर, रहने हनदोनों की कुछ ऐसी फॉटोज़ खीच लेखे ले विगी हम से बाद में दिखाकर इन दोनों को बदनाम कर सके है और यह साबेत कर सके लेके इन दोनों के बीच में जरूर कुछ नह कुछ है हम भस इसकी जगह रवाना चाहते थी तुझ जाख साही कराना चाहता था? बदनाम करें गावानी पेटी को? जान समाट डाले! जान समाट डाले! जान समाट डाले! ताउची! ताउची! लेकिन आपने इसे पकड़ा कैसे? एक लड़का आया था. शिवांश नम था उसका. ताउची को बदनाम करने कोशिश कर रहा है. और उसी नमें टिप दी कि गोरुपूर बस सड़े से भाग रहा है. जब हम गोरुपूर बस सड़े पहुचे तो अब तक यह वहां से जा चुका था? वहां लगे CCTV पूटेश से हमें यह पता चला कि ने राम खोली की बस पकड़ी है. और जब हमें यह पता चला कि ने राम खेली की बस दी है तो, हमने आगे लगे थाने को इनफॉर्म किया. तो इसो पकड़ ले. सारी रात बो लड़का खुन मे लगप तुमारे पास बैठा रहा. और यह बोलता रहा कि उस लड़की की इजग का सवाल है. बने उस लड़की की बहुत मिन्नामी होगी. इसने में किया ने? कल सुबा होने से पहले उसे तुमारे कदमों में लाके पठक देंगे. कल का आने वाला सवेरा तुमारे उपर लगे इस कलंग को दो देगा. अपनी बात का पक्का निकला. जो कहा था उसे पूरा करके ही छोड़ा. धन्यवाद, इंस्पेक्टर सहाब. जोड़िये गने इसको, इसको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए. बिलकुल. और आप लोग अब भी कोई सवाल बचा है क्या आप लोगों का? हमने कहा था, हमारी घर की बेटी कोई घलत काम नहीं करेगी. लेकिन आप लोग तो जलती भी आग में हाथ आपने आए थे. आप लोग हमेशा एक बात याद रखिए, हमारी बेटी क्या किसी भी घर की बेटी के संस्कारों पर उंगली उठाने से पहले सोच लीजेगा कि बेटी सब की सांजी होती. हलो, किया? किया सुल्व हो गया. चीए. देखे चले से. श्रबनी बिटिया, माफ कर देना हमें. हमने तुम्हें गलत संजा. और जो कुछ भी बोला है, सच्ची में बहुत बुरा लगा है हमें. कोई बात नहीं, अंटी. गलर फेमी हो जाती है. भेन जी, अब पानी पेंगी. पानी ले आए. इस्पेक्टर साब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद. आपके मदद के बिना इतना कुछ नहीं हो पाता. जी, ठीक है. छुटकी, आश्तु तेरा देन नहीं नहीं? मतलब नाकपंच में यहन्ना? भाया! अच्छा, ठीक है. शारी, शारी, शारी. शारी, शारी. नराज हो गई या, मलाक कर दो. छुटकी, तरको याद है, कि बच्छमन में कितना मज़ा आता था. तुम सब लड़कें अपनी कपड़े की गोडिया बना के लाते थे, और हम सब लड़कें दंडे से उसे पीटते थे. हमारे छुटकी हमसे नराज है. क्या फरक पटता है भाया? आप तो ऐसे भी भूल गाएं कि आप हमसे कुछ वादा भी किया था. क्या है कि आप तो कहीं और बिजी चल रहे हैं आज? ऐसा हो सकता है अभी? ऐसा हो रहा है ना भाया? बना बताये अभी तक हमारे एड्मिशन हुआ क्यों नहीं? पर वादा निभा नहीं सकते ना तो वादा करियेगा भी मत. अजये परे चुटकी! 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 तुम्हारे पापा के जाने के बाद इस घर की पुरी जिम्मेदारी तुम्हारे उपर आ गई, शिबू. सबको खुश रखने की जिम्मेदारी तुम्हें खुद उठाई भी थी. तो आज कैसे चुके? शिबू बेटा, नाराज है, थोड़ी दिर में मान जाएगी, सब ठीक हो जाएगा. नहीं मा, अम्मा सही कह रही है, और छुटकी भी. इस घर में आप सबकी सिम्मेदारी मुझ पर है. और मैं कैसे भी करके ये वादा निभा कर रहूँगा. बेटो बेटा, हम नाश्ता बना के लाते हैं. मुझे कैसे भी करके ओ, श्रवनी से बात करने ही होगी. उसे उसकी स्षीट छोडने के लिए मुझे उससे मनाना ही होगा. जाए कुछ भी हो जाए. एक और बार बचा लिया हमने आपको. आज आपका नाम ले लेते, तो आपकी बला इसी में है, कि आप जल्द से जल्द हमारी जमानत करवाईए. स्वीती, स्वीती. जल्दी आजो, हमें देरी हो रहे हैं. गुर्या पीटने जाना है ना? दाई जी. श्रवनी, बिटा ये फल और चने सब में बाढ़ देना. जी मा. और ये तुम दोनों के गुडिया. बिटा, हमें अपने बर दाऊ के लिए... दाऊ जी? बूल जाएए वो सब बाते. हम भी बूल चुके. स्वीती, चलो, देडी ओडिये ना? सब रहा देखने होंगे. जल्दी जले, जाओ, जाओ. जाओ, अब हम लोग गुडिया पीटने की शुरुवात करते हैं. लेकिन गुडिया तो लड़के पीटते हैं, ना? हाँ, सारे लड़की का आँगे. उनके बिने ये रसम अधूरी है. लड़के भी तयार हैं. जाओ, जाओ, जाओ. जाओ, जाओ. शिवांच नम था उसका. उसरे में बताया कि एक लड़की उपदनाम करने कोशिश कर रहा है. जाओ, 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 जाओ मजनु अराम से बहें, छोट लगी यह वही कह रहे है भाहिया जी गुडिया से आप पहले ही कुटाई खा चुके हो और अब मत पिड़ जाना बस बता रहे हैं अब अधा बोल लियो भावी जी से ध्यान हटा के स्रवनी पर द्यान लगाओ कैसे भी करके हमको उसकी सीट चीन अब यार मजनु तुम बात तो ठीक कहे रहो यार जब भी यह मुनिय हमारे आस पास होते हैं अब हमारा दिमाग खुम जाता यार पुरा एप चलो चलो इंतिजार किस बात कर गुडिया पीटने की शिर्वात करते हैं सब बोलो जय नाग देवता की जय नाग देवता की जय अब बोले नाग, सब लोग अपने अपने गुडिया यहां रगतो अब बोलोग करें क्या है चलो गुडिया पीटो अरे, यह तो हमको ही कुर रहा है बोलो नाग देवता की जै इसे आप सब को पता है इस कपड़े की गुडिया यानि पुत्री को पीथने के पीछे कौन सी कहानी है बोलो बोलो मैं बताती हूँ तो एक बार एक लड़के की दोस्ती एक साप से और वो साप और वो लड़के बहुत अच्छे दोस्त बन गए बहुत गहरे दोस्त बन गए इतनी गहरे दोस्ती हो गए उनकी कि कभी साप को कुछ मुश्किल होती थी तो लड़का बचाता था और लड़के पर कुई मुश्किल परती थी तो वो साप उसके मदद करता था एक बार सावन में लड़के की बेहन पीहर आ रही थी अब भाई तो सो रहा था बेहन ने देखा कि भाई के पैर के पास एक साप सो रहा है बेहन डर गई बेहन डर के मारे उस साप को इतना पीटा इतना पीटा कि वो साप मर गया और जब भाई उठा तो बहुत परिशान हुआ और बहन से कहा ये तुमने क्या कर दिया ये तो मेरा दोस्त था जब बहन को ये बात पता चली तो बहन बहुत जादा दुखी होगे और धीरे धीरे ये बात पूरे गाव वालों को पता चली जब गाव वालों को बात पता चली तब उन्होंने कहा अब तुमने जाने या अनजाने पाप तो किया है तो सजा तो ज़रूर मिलेगे जब भाई को ये बात पता चली तो भाई तड़प उथा, भाई के बहुत बिंती करने के बाद ये तैह हुआ कि ठीक है, हम एक कपड़े की गुडिया बनाएं, और उस लड़की का नाम लेकर हम उस गुडिया को पीटे, इसलिए इस गुडिया पीतने को भाई और बहन के प्यार का प्रतीक माना जाता है, न प्रतीक मेडिकल कॉलिजी ने, हम वो सेट अपनी बहन के लिए चाहते हैं, देखे, इसके बदले में आप जो भी चाहते हमसे, हम आपको देगे, हम सेट छोड़ देगे, पर बदले में हमें भी कुछ चाहिए, अरे सुनो, अरे रुको तो सही, तुम्हामें देखके गूम क्यों गए, बहतर है कि आप हमसे दूर रहे है, अरे मासूम श्रवनी का होसलों भरा सफर, देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाए, शिमारू उमंग, झार पर देखने के लिए में इका है कर दोंखर भरा स्वक्तन का हमसे दोने की सही आप स्रेब। झाल झाल